Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या आप अपना Admit card अभी डाउनलोड कर सकते हो और जो भी प्रॉब्लम है Admit card से रिलेटेड वो हम डिस्कस करेंगे अपनी आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, कल जो है बहुत सारे कैंडिडेट्स की क्वारीज थी कि हमारा जो है Admit card जो मैं करेक्शन करनी थी वो हो नहीं पा रही है, किस तरीके से क्या प्रोसीजर है। हमने कल वाली वीडियो में आप लोगों को प्रोसीजर भी बताया था कि पहले आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर लॉगिन कीजिए, अपना जो भी पासवर्ड वगैरह है वो डालिए और बाद में अपनी जो भी वहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे जाएगा आप लोगों को verification का, फिर आप लोगों को उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अपनी जो भी मिस्टेक्स आप लोगों ने अपने की थी फॉर्म फिल करते टाइम उसको करेक्ट करना है, फिर आप लोगों को दोबारा से उसको सबमिट करना है। और ये भी क्वेरी थी कि क्या हम जिन लोगों की कोई मिस्टेक नहीं है क्या उनको भी वेरीफाई करना है। तो देखिए, बेटर रहेगा, अच्छा रहेगा आप लोगों के साथ कि अगर आप उनको दोबारा से वेरीफाई कर लेते हो और सबमिट करते हो तो इससे आप लोगों को ही हेल्प मिलेगी कि हमने कोई भी मिस्टेक नहीं की है। ठीक है, दोबारा से आप वेरीफाई कर लीजिए जिन्होंने नहीं किया है अभी तक। और लास्ट डेट आप लोगों को पता होगी कि 25 है, 25 के बाद आप कोई भी करेक्शन अपने Admit card में नहीं कर पाओगे। ठीक है, उसके बाद जो है आप लोगों को 30 ऑनवर्ड्स आप लोगों के Admit card मिल जाएंगे। अब हम डिस्कस करेंगे can I download AIBE admit card right after verification. ये भी एक बहुत बड़ा डाउट बना हुआ है कैंडिडेट्स को कि क्या हमारा जो Admit card है हमने अपनी करेक्शन भी कर ली है, सबमिट भी कर दिया, बट वो डाउनलोड नहीं हो रहा। देखिए गाइज, अभी वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा ऑफिशियल वेबसाइट पर जो उनका पूरा फुल प्रोसीजर उन्होंने मेंशन किया हुआ है, वहाँ पर डेट्स वगैरह के साथ किस डेट को आप लोगों को ये करना है, इस डेट को आप लोगों को ये करना है, इस डेट को आप लोगों को एग्जाम है। तो वहाँ पर उन्होंने 21 से 25 तक का ये टाइम पीरियड जो है ये Admit card की करेक्शन के लिए दिया हुआ है, ना कि डाउनलोड करने के लिए दिया हुआ है। ठीक है, डाउनलोड जो है आप लोगों को 30 जनवरी से करना होगा, उसके, उससे पहले आप लोगों का Admit card download नहीं होगा। ठीक है, और यहाँ पर भी इन्होंने मेंशन किया no for now candidates only have to generate and verify their admit card details till 25 जनवरी। तो आप लोगों को सिर्फ वेरीफाई करना है, करेक्शन करनी है जो भी मिस्टेक आप लोगों ने की थी। The actual admit card A I B is issued on, जो एक्चुअल जो Admit card है आप लोगों का वो इशू होगा आप लोगों का 30 जनवरी से। ठीक है, candidates will able to download it till February 3 before the link expire. जब तक कि लिंक एक्सपायर नहीं होता है आप लोग Admit card download कर सकोगे 30 ऑनवर्ड्स।
आप लोगों को उसका भी एक अलग से नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि आप लोगों को किस तरीके से अपना Admit card download करना है, क्या कुछ प्रोसीजर है, वो भी आप लोगों को बता दिया जाएगा, ठीक है। फ़िलहाल आप लोगों को अपनी जो भी Admit card में verification करनी है, करेक्शन करनी है, वो आप कर सकते हो। 25 तक का आप लोगों के पास टाइम पीरियड है, उसमें आप कर लीजिए। अब admit card generation link to be activated soon. बहुत सारे कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है कि हमारा जो लिंक है वो ओपन ही नहीं हो रहा है, हम कैसे करें। तो देखिए कुछ प्रॉब्लम हो सकती है जिसके कारण जो है ओपन नहीं हो रहा होगा, और थोड़ा वेट कीजिए, क्या पता कल हो जाए आप लोगों को या फिर शाम तक का हो जाए। ये चीज़ आप लोगों को थोड़ी ध्यान रखनी है, पैनिक नहीं होना है कि हमारा नहीं हो रहा है, हमने मिस्टेक कर रखी है, वो कैसे करेक्ट होगी। तो वो आपको अगर उनका कॉल नहीं लग, लग रहा है, Bci में आप लोगों ने कॉल किया है, जो हमने हेल्पलाइन नंबर बताया था, तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए, फिर आप लोगों का जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जा कर के लॉगिन कीजिए, उससे जो मैंने प्रोसीजर बताया था वो फॉलो कीजिए, हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों की problem Bci will activate their link admit card generation and verification any time at official website से होगा ये, ठीक है। आप लोग अपना नेम चेंज कर सकते, मतलब जो आप लोगों की नेम में मिस्टेक है उसको आप ठीक कर सकते हो, चेंज टेस्ट सेंटर को चेंज कर सकते हो, अगर कोई डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक हो गई है तो उसको भी आप करेक्ट कर सकते हो। तो कोई भी अब मेजर प्रॉब्लम ये है कि हमारा Admit card download नहीं हो रहा है, हम कैसे लॉगिन करें। तो Admit card download करने का टाइम पीरियड नहीं दिया गया है, ये सिर्फ आप लोगों को करेक्शन करने का टाइम पीरियड दिया गया है। जब Admit card download करने की बारी आएगी तो आप लोगों को अलग से उसके लिए वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो गाइज होप सो आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.